नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो अगर आपका account Bhartiya State Bank में है तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि Bhartiya State Bank के account की KYC आप घर बैठे कैसे कर सकते हो। जी हां, आपको Bank में जाकर लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे Bhartiya State Bank के account की KYC कंप्लीट कर सकते हो। पहले क्या होता था, KYC कराने के लिए आपको Bank जाना होता था, Bank से ही आप KYC जो है update करा सकते थे। लेकिन SBI के नए update के अनुसार आपको Bank जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे KYC कंप्लीट कर सकते हो। KYC कंप्लीट करने के लिए आपको या तो अपने क्रोम में www.sbi.com पर जाना हुआ, या फिर अगर आप योनो ऐप यूज़ करते हो तो आप योनो ऐप के ज़रिए भी KYC कंप्लीट कर सकते हो। तो आज के इस video में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि कैसे आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही अपने SBI account की KYC update कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो video के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल notification को ऑल पर भी सिलेक्ट कर लें ताकि हर बैंकिंग update आपको मिलता रहे। तो SBI account की KYC कैसे कंप्लीट करोगे, तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो देखिए, मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पर और मैं आपको बता दूं, अगर आपके मोबाइल में SBI yono app पहले से ही इंस्टॉल है तो आपको क्या करना है, अपना ऐप जो है update कर लेना है। update करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, गूगल के प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद में सर्च बार में आपको टाइप करना है YONO SBI। YONO SBI type करने के बाद में सबसे ऊपर आपको योनो ऐप नज़र आ जाएगा। आपको जो है यहाँ पर ओपन लिखा है, इस जगह पर आपको update का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपने update नहीं किया होगा तो मैं पहले ही update कर चुका हूं तो यहाँ पर ओपन का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आपने update नहीं किया होगा तो यहाँ पर आपको update का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मैं पहले से ही update कर चुका हूँ तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से ओपन। ओपन करने के बाद मैं अपना एम पिन डाल करके इसमें लॉगिन हो जाता हूँ। तो मैं अपना एम पिन डाल करके लॉगिन हो चुका हूं। तो आप SBI yono app में अपना यूज़र आईडी पासवर्ड दे करके या फिर आपने एम पिन बना रखा है तो एम पिन दे करके आप लॉगिन हो जाइए। लॉगिन होने के बाद में आपको इंटरफेस कुछ इस तरह का नज़र आएगा। और मैं आपको पहले ही बता दूं, KYC उन्हीं लोगों की कंप्लीट हो पाएगी जिनके पास Bank की ओर से कोई मैसेज आया होगा KYC को लेकर के, या फिर Bank की ओर से कोई भी सूचना आई होगी कि आपको KYC करानी है, वही खाता धारक ऑनलाइन KYC कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, योनो SBI में मैं लॉगिन हो चुका हूँ और योनो SBI का इंटरफेस कुछ इस तरह का नज़र आएगा। आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन यहाँ पर जुड़ चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है update KYC, ठीक है, update KYC यहाँ पर लिखा हुआ है और आपको update KYC के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए एक notification शो हो रहा है और यहाँ पर लिखा हुआ है Your KYC is updated, यानी हमारी KYC ऑलरेडी अपडेट है तो हम KYC नहीं कर सकते। यहाँ पर वही लोग KYC कर सकते हैं जिनको KYC की रिक्वायरमेंट होगी। तो जिन खाता धारकों की KYC पेंडिंग होगी उनके योनो ऐप में आगे ऑप्शन खुल जाएंगे, जहां पर कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, कुछ जानकारी यहां पर फिल करनी होगी और ओटीपी डाल के सबमिट करना होगा और उनकी KYC कंप्लीट हो जाएगी।